नमस्कार उज्जैन, मैं हूं आकांक्षा पिवाल और आप देख रहे हैं Abhay News का इक्कीस जुलाई शुक्रवार का बुलेटिन। खबरों की ओर आगे बढ़े उसके पहले देखते हैं कुछ खास हेडलाइंस। पिता पुत्र और पोता बाइक सहित बहे, पिता की मौत। मणिपुर में हो रही हिंसा के विरोध में सद्बुद्धि यज्ञ। गड्ढा दिखे तो हेल्पलाइन पर फोन घुमाएं। पानी का संकट खत्म, चौबीस से रोज होगा जल प्रदाय। एम आई सी की बैठक में छह मुद्दों पर मंथन। अब नहीं निकलेगा गरीब नवाज कॉलोनी से जुलूस। हरसिद्धि मंदिर के आसपास नगर निगम का एक्शन। तो चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। शहर और आसपास लगातार हो रही अच्छी बारिश के चलते गंभीर डैम में पानी की आवक तेजी से बढ़ रही है। डैम की क्षमता बाईस सौ पचास एम सी एफ टी है और शुक्रवार सुबह तक उसमें चौदह सौ पच्चीस एम सी एफ टी पानी आ चुका है, जिसके चलते पानी के संकट की स्थिति भी खत्म हो गई है। इसी को देखते हुए चौबीस जुलाई से शहर में प्रतिदिन जल प्रदाय करने के निर्देश महापौर मुकेश टटवाल ने पी एच ई अधिकारियों को दिए हैं। दरअसल इन दिनों शहर सहित जिले भर में जोरदार बारिश हो रही है, जिसके चलते शहर में जल प्रदाय के एकमात्र स्रोत गंभीर डैम में भी लगातार पानी की आवक बनी हुई है। यदि इसी तरह की स्थिति रही तो जल्द ही डैम अपनी पूरी क्षमता से भर जाएगा। इधर लगातार बारिश से शिप्रा भी उफान पर है। राम घाट पर बने मंदिर डूब चुके हैं। छोटे पुल के ऊपर से पानी बह रहा है। प्रशासन ने सुरक्षा के लिहाज से छोटे पुल के दोनों ओर आवागमन बंद कर दिया है। शिप्रा में स्नान करने आने वाले श्रद्धालुओं को भी सावधानी बरतने की हिदायत दी जा रही है। यदि झमाझम बारिश का दौर यूं ही जारी रहा तो शिप्रा बड़े पुल को पार कर जाएगी। इधर इंदौर में भी अच्छी बारिश के चलते यशवंत सागर छलक उठा, जिसके बाद उसके गेट खोलना पड़े। यशवंत सागर से छोड़ा गया पानी शनिवार सुबह तक गंभीर डैम पहुंच सकता है, जिससे उम्मीद की जा रही है कि इस बार बांध जल्द ही पूरा भर जाएगा। चिंतामन गणेश थाना अंतर्गत ग्राम जिरोलिया के रहने वाले पिचासी वर्षीय शंकरलाल पिता देवाजी की लाश शुक्रवार सुबह करीब साढ़े आठ बजे गंभीर नदी से मिली। मृतक के पुत्र रतनलाल ने बताया कि उन्नीस जुलाई को शाम के समय पिता के सीने में अचानक दर्द हुआ था, जिसके बाद उन्हें डॉक्टर को दिखाने चंद्रावतीगंज ले गए थे। लौटते समय गांव में स्थित खाल को पार करते समय अचानक पानी का बहाव तेज हो गया, जिसमें शंकरलाल, उनका बेटा रतनलाल और पोता राजकुमार बाइक सहित बह गई। लगभग दो सौ मीटर के बाद रतनलाल और उसका बेटा राजकुमार तो बाहर आ गए, लेकिन शंकरलाल का पता नहीं चला। इसके बाद से ही उनकी तलाश की जा रही थी। शुक्रवार सुबह घटना स्थल से लगभग तीन किलोमीटर दूर गंभीर नदी में शंकरलाल की लाश मिली, जिसे चिंतामन थाना पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भिजवाया। यहां पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया गया है।
उनको अचानक दर्द सीने में उठा, हम हॉस्पिटल लेके गए थे चंद्रावतीगंज।
इलाज करते वक्त वापस रिटर्न आए, खाल में एकदम बेवा आ गए तो हम तीनों बेके निकल गए। दो तो हम बच गए, ये मिले नहीं थे।
कितने दिन तक ढूंढ रहे थे फिर आप इनको?
एक रात एक दिन और आज सुबह मिले फिर।
कहाँ पर मिले, कितनी दूर मिले?
ये करीब करीब तीन चार किलोमीटर दूर मिले।
क्या नाम था इनका, कहाँ रहते थे, क्या करते?
ये इनका नाम शंकर लाल जी, पिता देवाजी, ये ग्राम जिरोलिया में रहते थे।
अच्छा।
जय श्री महाकाल। बाबा महाकालेश्वर की असीम कृपा और आप सबके आशीर्वाद से जो आप लोगों ने मुझे जो दायित्व दिया था उस दायित्व का एक वर्ष पूर्ण होने जा रहा है। तो मैं Abhay News के माध्यम से आपके बीच में आ रहा हूं। आप हमारे Abhay News के कमेंट्स बॉक्स में आपके सवाल भेज सकते हैं जिनका जवाब मैं आपको दूंगा। और इन एक वर्षों में हमने क्या क्या कार्य किए हैं, इन सारे कार्यों का भी विश्लेषण, इन कार्यों को भी मैं आपके समक्ष रखूंगा। हम मिलते हैं छह अगस्त दो हज़ार तेईस को हमारे एक वर्ष पूर्ण होने पर। जय श्री महाकाल।
गड्ढा दिखे तो फोन घुमाएं, यह सुनकर शायद आप चौंक गए होंगे, लेकिन चौंकिए मत, यह सही है। यदि आपको अब सड़कों पर गड्ढे दिखाई दे तो बिल्कुल परेशान मत होइए, बल्कि फोन उठाएं और इसकी सूचना अनुविभागीय अधिकारी एवं नोडल अधिकारी प्रफुल्ल जैन के mobile number nine three four zero three one eight six four seven को दें। इसके बाद उसकी मरम्मत कर दी जाएगी। दरअसल लोक निर्माण विभाग यानी पी डब्ल्यू डी ने यह पहल शुरू की है। लोक निर्माण विभाग के कार्यपालन यंत्री जी पी पटेल ने बताया कि वर्षा काल के दौरान शहर वासियों से मिलने वाली सूचना पर विभाग द्वारा क्षतिग्रस्त सड़कों की मरम्मत करते हुए गड्ढे भरने का काम किया जाएगा। पटेल ने शहर वासियों से लोक निर्माण विभाग संभाग उज्जैन के क्षेत्राधिकारी की सड़कों पर हुए गड्ढों की जानकारी हेल्पलाइन नंबर पर देने की अपील भी की है। मणिपुर में जारी हिंसा और दो महिलाओं के साथ गैंगरेप की घटनाओं के विरोध में युवक कांग्रेस ने शुक्रवार दोपहर सद्बुद्धि यज्ञ किया। देवास गेट स्थित श्री अन्नपूर्णा बिजासन माता मंदिर के बाहर कार्यकर्ताओं ने यज्ञ में आहुतियां डालते हुए भगवान महाकाल से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सद्बुद्धि देने की प्रार्थना की। इस दौरान युवक कांग्रेस उज्जैन उत्तर विधानसभा के अध्यक्ष दीपेश जैन ने कहा कि मणिपुर में कुकी और मेतेई समाज के बीच हो रही हिंसा को रोकने के लिए सेना और पुलिस को आदेश दिया जाए ताकि वहां शांति बहाल हो सके।
एक महिलाओं का वीडियो अभी जारी हुआ है जिसमें दो महिलाओं को नग्न अवस्था में पूरे मणिपुर में घुमाया गया है। ऐसी अमानवीय घटना मणिपुर का मणिपुर के अंदर हो रही है। इसके विरोध में हमने आज बाबा महाकाल, मां अन्नपूर्णा और माता भगवान गणेश से प्रार्थना करी और सद्बुद्धि यज्ञ किया कि बाबा महाकाल नरेंद्र मोदी को सद्बुद्धि दे और वो इस विषय पर अपनी चुप्पी तोड़े और सेना और पुलिस को आदेश दे जिससे मणिपुर में हो रही हिंसा खत्म हो और शांति बहाल हो।
कहाँ पे करा ये?
देवास गेट चौराहे पे हमने माता रानी अन्नपूर्णा माता के सामने यज्ञ किया है आज और भगवान से सद्बुद्धि प्रार्थना की है नरेंद्र मोदी को सद्बुद्धि मिले।
कौन से बैनर तले करा?
हमने उज्जैन उत्तर विधानसभा युवा कांग्रेस के बैनर तले आज ये प्रोग्राम आयोजित किया है। सद्बुद्धि यज्ञ नरेंद्र मोदी के लिए किया है हमने।
महालोक ढाबा, उज्जैन की वो शान जिसका हर जुबान पर है नाम। Hundred percent pure veg food family restaurant. यहाँ पर है पारिवारिक वातावरण, बच्चों के खेलने के लिए पार्क और झूले, तो आप आराम से उठा सकेंगे खाने का लुत्फ। सुबह नाश्ते में पोहा, जलेबी, मालवा के व्यंजन से लेकर रात के खाने तक। गाड़ियों के लिए बिग पार्किंग एरिया और प्रोफेशनल स्टाफ जो बनाया आपकी आउटिंग को खास। साथ ही है पाँच सौ लोगों की स्पेस वाला बर्थडे पार्टी और कॉन्फ्रेंस हॉल। तो आज ही पधारे महालोक ढाबा, शनि मंदिर से कुछ ही दूरी पर, इंदौर रोड, उज्जैन।
शुक्रवार दोपहर हरसिद्धि मंदिर के सामने भीख मांगने वाली दो महिलाओं की डंडे से पिटाई करने वाले दो युवकों पर महाकाल पुलिस ने मारपीट की धाराओं में प्रकरण दर्ज किया है। दरअसल फरियादिया लता राव, पिता दीपू राव और उसकी बहन काली के साथ वीरेंद्र सिंह निवासी नरसिंह घाट और जितेंद्र निवासी जयसिंहपुरा ने मारपीट की थी। दोनों युवकों की हरसिद्धि मंदिर के सामने दुकान है, जहां महिलाएं खड़े रहकर भीख मांग रही थी। इन्हें मना करने की बात पर ही विवाद हुआ था। महाकाल थाना पुलिस ने मारपीट करने वाले दोनों युवकों को हिरासत में लिया है। गुरुवार को नागदा प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा की गई नागदा को जिला बनाने की घोषणा के बाद शुक्रवार को विधायक दिलीप सिंह गुर्जर और आलोट विधायक मनोज चावला ने कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम को नागदा को जिला बनाने का प्रस्ताव लिखित में प्रस्तुत किया। उन्होंने अनुरोध किया कि नागदा में खाचरोद, आलोट और ताल तहसील को शामिल कर इस प्रस्ताव को शासन को प्रेषित करे, जिससे विधानसभा चुनाव की आचार संहिता से पूर्व सभी औपचारिकताएं पूरी हो सके और नागदा को जिला बनाकर यहां कलेक्टर, एस पी सहित अन्य जिला स्तरीय पदों की स्थापना हो सके। शुक्रवार को नागदा विधायक दिलीप सिंह गुर्जर और आलोट विधायक मनोज चावला ने देवास रोड स्थित एक होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी। विधायक गुर्जर ने कहा कि यदि सी एम शिवराज सिंह चौहान की मंशा होगी तो नागदा जिला बन जाएगा, लेकिन यदि चुनाव के पहले नागदा जिला नहीं बनता तो कांग्रेस की सरकार बनने के पंद्रह दिन के अंदर इसे जिला बना दिया जाएगा। यहाँ आपको बता दें कि वर्ष दो हज़ार तेरह और दो हज़ार अठारह में भी सी एम शिवराज सिंह चौहान ने नागदा को जिला बनाने की घोषणा की थी।
निश्चित रूप से आज माननीय मुख्यमंत्री महोदय तेरह तेरह में भी घोषणा किए गए थे, अट्ठारह में घोषणा करे थे, वो कल नागदा में उन्होंने पुनः घोषणा घोषणा लागू जिला बनाने की कर चुके हैं। और उन्होंने घोषणा में ये कहा था जो सहमत होगा उसको हम नागदा तहसील नागदा जिला सम्मिलित करेंगे। जो असम जो उज्जैन जिले में रहना चाहता है वो उज्जैन जिले में रहे, जो नागदा जिले में रहना चाहता है वो नागदा जिले। तो हमने विधायक मनोज चावला जी, हमने कलेक्टर महोदय को प्रस्ताव लिखित में हमने प्रस्तुत किया दिया है, आलोट ताल और नागदा खाचो मिलकर नागदा को जिला बनाया जाए।
कलेक्टर साहब ने आज क्या आपको क्या आश्वस्त किया, कितने दिनों में?
नहीं, उन्होंने कहा आपके प्रस्ताव हम शासन को प्रेषित करेंगे, यहाँ से जो प्रस्ताव।
आपने कहा कि तीन दिन बाद मुख्यमंत्री ने पहले घोषणा करी, तो क्या इस बार आपको मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के ऊपर भरोसा है या नहीं है?
निश्चित रूप से हम तो चाहते हैं नागदा जिला बने। हमारी सोच यही सकारात्मक रही कि जब जिला बनेगा तो कई विकास कार्य हमारे क्षेत्र में होंगे, जो तहसील स्तर पर नहीं हो जिले स्तर पर का उसको मिलेगा। मुख्यमंत्री की यदि मंशा होगी चुनाव के पूर्व कलेक्टर एस पी पदों की पदस्थापना में, तो तत्काल औपचारिकता पूर्ण करके यदि वो समय पे पूर्ण नहीं करते तो लगता है अब जनता को महसूस हो जाएगा कि जिला बनाना चाहते कि नहीं बनाना।
मेयर इन काउंसिल की बैठक शुक्रवार को महापौर मुकेश टटवाल की अध्यक्षता में हुई। इसमें एजेंडे के अनुसार वार्ड क्रमांक बयालीस स्थित अलकापुरी उद्यान का नामकरण पूर्व विधायक स्वर्गीय भूरेलाल फिरोजिया के नाम पर करने, वार्ड बयालीस में ही भक्त नगर के पास टेलीफोन ऑफिस के बगल से सेठ नगर पहुंच मार्ग का नामकरण पूर्व पार्षद रजनी कोटवानी के नाम पर रखने, डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी की प्रतिमा चामुंडा माता चौराहा स्थित पालकी उद्यान में स्थापित किए जाने सहित छह बिंदुओं पर विचार कर निर्णय लिया गया। इस अवसर पर नगर निगम आयुक्त रोशन कुमार सिंह, एम आई सी सदस्य और निगम अधिकारी भी मौजूद थे।
आज एम आई सी की हमारी बैठक में जो नगर पालिका निगम से जुड़े हुए जो प्रमुख विषय थे उन सारे विषयों को स्वीकृति दी गई है। साथ ही हमारे जो आउटसोर्स के कर्मचारियों के लिए टेंडर निकालना उसकी स्वीकृति दी है। साथ ही हमने जो हमारी पूर्व पार्षद रजनी कोटवानी जी के नाम से हमने एक मार्ग को किया है। हमारे पूर्व विधायक श्री भूरेलाल जी फिरोजिया जी के नाम से एक पार्क का हमने नामांकन किया है। इसी प्रकार से हमारे जो पूर्व में हमारे जो प्रस्ताव पास हुए हैं उन सारे प्रस्तावों को अच्छे से लागू हो, निगम उन पर कार्रवाई करे, इन सारी बातों को लेकर के आज एम आई सी।
भविष्य की चिंता छोड़ो, पंडित गोविंद गुरु से नाता जोड़ो। ना कोई पैसा ना कोई फीस, बस लीजिए गुरु जी का आशीष। आज ही जाने अपनी हर समस्या का समाधान। संपर्क करें nine eight two seven zero three zero four one five या nine three zero two two three zero four one five. हमारा पता आठ अलगदाम कॉलोनी, सावे रोड, उज्जैन।
ये था Abhay News का आज का बुलेटिन। अगर खबरों को लेकर आपके पास कोई फीडबैक हो या कोई जानकारी हो तो हम तक जरूर पहुंचाएं। फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।